Diphtheria एक गंभीर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो नाक और गले की श्लेष्मा झिल्ली अर्थात म्यूकस मेम्ब्रेन को प्रभावित करता है। डिप्थीरिया आसानी से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल सकता है, लेकिन दवाएँ लेने से इससे बचा जा सकता है। डिप्थीरिया के कुछ लक्षण आमतौर पर जुकाम के लक्षणों जैसे होते हैं। डिप्थीरिया के कारण गला खराब, बुखार, ग्रंथियों में सूजन, जो कान के नीचे की ग्लैंड्स हैं, मुँह के आसपास जो सलाइवरी ग्लैंड्स हैं उनमें सूजन, कमज़ोरी की समस्याएँ भी पैदा हो सकती हैं। लेकिन हरे ग्रे रंग के पदार्थ की एक मोटी परत गले के अंदर जमना इसकी पहचान का एक मुख्य लक्षण होता है। यह परत आपकी सांस लेने वाली नलिकाओं को अवरुद्ध कर सकती है, जिससे आपको सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। डिप्थीरिया का इलाज करने के लिए दवाएँ उपलब्ध हैं। हालाँकि बीमारी अधिक बढ़ने से डिप्थीरिया आपके हृदय, किडनी और तंत्रिका तंत्र अर्थात नर्वस सिस्टम को प्रभावित कर सकता है। उपचार के बावजूद भी डिप्थीरिया जानलेवा हो सकता है। डिप्थीरिया से ग्रस्त होने वाले लोगों में से तीन प्रतिशत लोगों की मौत हो जाती है। इसके उपचार की खोज से पहले डिप्थीरिया बड़े पैमाने पर लोगों में फैला हुआ था और 15 साल के बच्चों में अधिक आम था। हालाँकि डिप्थीरिया की टीकाकरण योजना से इसके मामले कम हुए हैं, लेकिन यह अभी भी लोगों को गंभीर रूप से प्रभावित कर सकता है। डिप्थीरिया के परीक्षण के लिए स्वैब टेस्ट और अन्य प्रयोगशाला परीक्षण लेबोरेटरी टेस्ट किए जाते हैं। इसके उपचार के लिए व्यक्ति को अकेला रखकर उसे एंटीबायोटिक और एंटीटॉक्सिन दवाएँ दी जाती है और उसकी देखभाल की जाती है। डिप्थीरिया की स्थिति बिगड़ने पर तंत्रिकाओं को नुकसान होता है, नर्व डैमेज होता है, हार्ट फेलियर और कुछ मामलों में तो मौत भी हो सकती है।